नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel winners education point पर। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम आपसे पुनः निवेदन करते हैं कि जल्दी से जल्दी आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ आप हमारे चैनल के द्वारा उपलब्ध नोट्स एवं टेस्ट सीरीज भी बहुत ही किफ़ायती दामों में बहुत ही उपयोगी जो टॉपरों द्वारा बनाई गई हैं एवं उन्हीं के द्वारा उस टेस्ट सीरीज की जांच भी की जाती है, उसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से प्राप्त कर सकती हैं। 2019 की मुख्य परीक्षा की टेस्ट सीरीज मात्र पंद्रह सौ रुपये में आप प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें आपको 50 full F L T test series प्राप्त होंगी। साथ ही साथ आपको गाइडेंस भी दिया जाएगा, जहां आपकी त्रुटि होगी वहां पर सुधार भी किया जाएगा। साथ ही साथ आप हमारे द्वारा एक बुक भी लॉन्च की गई है, सफलता की चिंगारी, अब जीत की आपकी बारी, उसे भी आप प्राप्त कर सकते हैं मात्र पचास रुपये में। और साथ ही साथ यदि आप हमारे 2020 की प्रारंभिक परीक्षा की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से वह टेस्ट सीरीज भी प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें आपको मात्र एक हज़ार रुपये देने पर सौ फुल लेंथ टेस्ट दिए जाएंगे और जिससे आपके पास दस हज़ार प्रश्नों का समावेश हो जाएगा। और आप हमें टेलीग्राम पर और फेसबुक पर और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकती हैं। चलिए चलते हैं आज के हमारे वीडियो पर, जो कि मुख्य परीक्षा को ध्यान में रखकर बनाई गई है, जिसमें हमने जिसमें हमने आप आंसर लिखने का पैटर्न भी देख सकते हैं। चल चल थ्री मार्क प्रश्नों को लिया है मुख्यतः। क्षेत्रीय परिषद संविधान से संबंधित प्रश्न लिए गए हैं। क्षेत्रीय परिषद राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत गठित की गई है क्षेत्रीय परिषद। राष्ट्रपति द्वारा गठन, गृह मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। क्षेत्रीय परिषद के जो अध्यक्ष होते हैं वह गृह मंत्री होते हैं। वर्तमान अवस्था में जो गृह मंत्री वह अमित शाह जी हैं। पांच क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया गया है, वह तालिका के द्वारा निम्न चार्ट के द्वारा नीचे प्रदर्शित हैं। पहली है उत्तर क्षेत्रीय परिषद जो कि दिल्ली में स्थित है, मध्यवर्ती इलाहाबाद में स्थित है, पूर्वी कोलकाता में स्थित है, पश्चिमी मुंबई में स्थित है और जो दक्षिणी है वह चेन्नई में स्थित है। वह पुनः देखते हैं क्षेत्रीय परिषद राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत गठित भी राष्ट्रपति द्वारा गठन इसका किया जाता है। इसके गृह मंत्री अध्यक्ष जो कि वर्तमान में अमित शाह जी हैं। पांच क्षेत्रीय परिषदों का गठन इसके अंतर्गत किया जाता है। पहली है उत्तर क्षेत्रीय परिषद दिल्ली, मध्यवर्ती इलाहाबाद, पूर्वी कोलकाता, दक्षिणी चेन्नई, पश्चिमी मुंबई। अंतर्राज्यीय परिषद इसका संवैधानिक प्रावधान है वह अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत है। उद्देश्य केंद्र व राज्य के मध्य समन्वय स्थापित करना, अंतर्राज्यीय परिषद का प्रमुख उद्देश्य है। सहकारिता आयोग उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ सतासी की अनुशंसा पर अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाता है। इसके अध्यक्ष पीएम प्रधानमंत्री होते हैं, जो कि वर्तमान अवस्था में नरेंद्र मोदी जी हैं। अंतर्राष्ट्रीय जो परिषद है उसका संवैधानिक प्रावधान अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत किया जाता है। उद्देश्य इसका केंद्र व राज्य के मध्य समन्वय स्थापित करना होता है। सहकारिता आयोग उन्नीस सौ तिरासी उन्नीस सौ सतासी की अनुशंसा पर गठित की गई है। अध्यक्ष इसके नरेंद्र मोदी जी हैं, या जो भी वर्तमान पीएम होता है वह उसका अध्यक्ष होता है। विधिक अनुदान अनुच्छेद 275 में वर्णन किया गया है विधिक अनुदान का। राज्यों को आवश्यकता अनुसार संसद द्वारा प्रदत्त अनुदान को विधिक अनुदान कहते हैं। जो राज्य होते हैं उनको आवश्यकता अनुसार संसद द्वारा प्रदत्त अनुदान को विधिक अनुदान किया जाता कहा जाता है। ये अनुदान भारत की संचित निधि पर भारत है। ये अनुदान जो होते भारत की संचित निधि पर भारत होते हैं। वित्त आयोग की अनुशंसा पर यह अनुदान दिया जाता है। संसद द्वारा प्रदत्त अनुदान है राज्यों को आवश्यकता अनुसार एवं वित्त आयोग की अनुशंसा पर यह अनुदान दिया जाता है, जिसे विधिक अनुदान कहते हैं। उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता। उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता के बारे में हम विचार करते हैं निम्न बिंदुओं के आधार पर। स्वतंत्रता नियुक्ति का तरीका, यह भी एक उच्चतम न्यायालय की स्वतंत्रता है। कार्यकाल की सुरक्षा, निश्चित सेवा शर्तें, कार्यपालिका से पृथक्करण अनुच्छेद 50 के अंतर्गत, संचित निधि से व्यय। एक बार पुनः देखते हैं स्वतंत्रता के अधिकार। नियुक्ति का तरीका, कार्यकाल की सुरक्षा, निश्चित सेवा शर्तें, कार्यपालिका से पृथक्करण अनुच्छेद 50 के अंतर्गत, संचित निधि से व्यय। लोक अदालत पंच परमेश्वर सिद्धांत पर आधारित है। जैसे कि गांव में पहले पंच परमेश्वर होते थे, पंचों की आज्ञा के अनुसार ही विवाद सुलझाए जाते थे। उसी प्रकार लोक अदालत पंच परमेश्वर सिद्धांत पर आधारित है। इसका प्रारंभ 14 मार्च उन्नीस सौ बयासी को से हुआ है। जूनागढ़ गुजरात में इसका प्रारंभ हुआ लोक अदालत का। कानूनी विवादों के मैत्रीपूर्ण समझौते के लिए यह वैधानिक व्यवस्था है। इन अदालतों द्वारा दिए गए निर्णय के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती है। पाँच लाख तक के मामले पर विचार कर सकती है, उससे ऊपर पर नहीं। लोक अदालत की ओर पुनः देखते हैं। पंच परमेश्वर सिद्धांत पर आधारित है। प्रारंभ इसका चौदह मार्च उन्नीस सौ बयासी किया गया था। जूनागढ़ गुजरात में से प्रारंभ हुई थी। कानूनी विवाद के मैत्रीपूर्ण समझौते के लिए वैधानिक है। इन अदालतों द्वारा दिए गए निर्णय के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती है। पाँच लाख तक के मामले पर विचार कर सकती है।
न्यायालय की अवमानना, यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे हम चार्ट के द्वारा देखते हैं। अनुच्छेद एक सौ उनतीस और एक साइड है अनुच्छेद दो सौ पंद्रह। न्यायालय की अवमानना अनुच्छेद एक सौ उन्नीस, एक सौ उनतीस के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय द्वारा अवमानना हेतु दंड देने की शक्ति भी है और अनुच्छेद दो सौ पंद्रह के अंतर्गत उच्च न्यायालय द्वारा अवमानना हेतु दंड देने की शक्ति। सिविल अवमानना, न्यायालय के निर्णय, डिग्री, आदेश को भंग करने के संबंध में इसे सिविल अवमानना कहते हैं। अब आपराधिक अवमानना के अंतर्गत न्यायिक कार्यों में बाधा तथा न्यायालय की छवि धूमिल करना आपराधिक अवमानना के अंतर्गत आती है। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण स्थापना इसकी नौ नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को की गई थी। इसका उद्देश्य जरूरतमंद का पात्र लोगों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने में सहायता करना। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण जिसकी स्थापना नौ नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को की गई थी, इसका प्रमुख उद्देश्य है जरूरतमंदों को एवं पात्र लोगों को जो कि उचित मात्रा में पात्र हैं उनको मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करना इसका प्रमुख उद्देश्य है राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण का। इसका कार्यालय नई दिल्ली, नई दिल्ली में स्थित है। इसका कार्य देश के सभी राज्यों में मुफ्त कानून सहायता के लिए राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरण को दिशा निर्देश करना। कार्यालय नई दिल्ली में स्थित है एवं इसका कार्य देश के सभी राज्यों में मुफ्त कानून सहायता के लिए राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरण को दिशा निर्देश करना। जनहित याचिका S P Gupta V S Bharat संघ बाद में इसको अनुमति मिली है जनहित याचिका को। तात्पर्य ऐसा न्यायिक उपकरण जिसका उद्देश्य सभी वर्गों को न्याय की पहुंच सुनिश्चित करना है एवं सभी को समान अधिकार दिलाना भी है। S P Gupta V S Bharat संघ बाद में इसको अनुमति मिली जनहित याचिका को। इसका तात्पर्य है ऐसी न्याय को उपकरण जिसका उद्देश्य सभी वर्गों को न्याय की पहुंच से सुनिश्चित करना है, कराना है। भारत में पी आई एल के जनक पी एन भगवती हैं। महत्व है इसका कानून के शासन की रक्षा करना, मौलिक अधिकारों को सार्थक रूप में प्राप्त करना, कमजोर वर्ग तक न्याय को पहुंचाना इसका महत्व है जनहित याचिका का। न्यायिक व्यवस्था का संरचनात्मक ढांचा, न्यायिक व्यवस्था का जो संरचनात्मक ढांचा है उसे हम चार्ट के रूप में देख रहे हैं। एक त्रिभुज बनाया गया है। सर्वप्रथम जो है सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस तक, उच्च न्यायालय अनुच्छेद दो सौ चौदह से दो सौ इकतीस तक, अधीनस्थ न्यायालय अनुच्छेद दो सौ तैंतीस से दो सौ सैंतीस तक एवं अन्य न्यायालय। तो न्यायिक व्यवस्था का संरचनात्मक हम फिर से देखते हैं। सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय इसमें अनुच्छेद एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस तक है। उच्च न्यायालय इसमें अनुच्छेद दो सौ चौदह से दो सौ इकतीस तक है। उसके उपरांत है अधीनस्थ न्यायालय जिसमें अनुच्छेद दो सौ तैंतीस से दो सौ सैंतीस तक है। इसके उपरांत है सबसे लास्ट में चौथा अन्य न्यायालय।
मोबाइल अदालत रीचिंग द अनरीच्ड की अवधारणा पर आधारित है मोबाइल अदालत। भारत में सन 2007 में हरियाणा से मोबाइल अदालत का प्रारंभ हुआ। उद्देश्य अदालत स्वयं जनता के पास पहुंचे, न्याय आपके द्वार इसका नारा है। मोबाइल अदालत जो है रीचिंग द अनरीच्ड की अवधारणा पर आधारित है। भारत में सन 2007 में हरियाणा में इसका प्रारंभ किया गया है। उद्देश्य अदालत स्वयं जनता के पास पहुंचे, न्याय आपके द्वार। अतिरिक्त सिविल न्यायाधीश तथा सह अनुमंडल दंडाधिकारी के स्तर के न्यायाधीश अध्यक्ष के रूप में होते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हमने मोबाइल अदालत, न्यायिक व्यवस्था का संरचनात्मक ढांचा, जनहित याचिका, राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण, न्यायालय की अवमानना, लोक अदालत, उच्च न्यायालय की स्वतंत्रता, विधिक अनुदान, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय परिषद एवं क्षेत्रीय परिषद आदि दस टॉपिकों के बारे में जाना, जो कि थीम मार्कर प्रश्नों से संबंधित है। हमने नोट्स लिखने के तरीके हमने जाना कि आंसर कैसे लिखे जाते हैं मुख्य परीक्षा में, और हम आपसे आगे की वीडियो में मिलते हैं। ऐसे ही उपयोगी वीडियो के साथ हम मिलते रहेंगे। हम आशा करते हैं आप भी हमारे साथ यूँ ही बने रहेंगे और आप हमारे उत्पाद जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Instamojo के लिंक से आप प्राप्त कर सकती हैं। आप हमारे नोट्स एवं टेस्ट सीरीज एवं बुक प्राप्त कर सकती हैं। चल चलते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे।